नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मजदूर दिवस पर मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने देश के विकास में मजदूरों का बताया अहम योगदान। Bihar के 28 जिलों में खुलेंगे ट्रैफिक थाने। Bihar में अब गाय पालने वालों को मिलेगी सरकारी मदद। Bihar बोर्ड परीक्षा में फर्जी छात्रों पर अब कसी जाएगी नकेल। कोरोना को लेकर स्वास्थ्य महकमा अलर्ट, पटना के निजी अस्पतालों में ये नियम लागू। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मजदूर दिवस पर मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने देश के विकास में मजदूरों का बताया अहम योगदान। आज देश भर में मजदूर दिवस मनाया जा रहा है। Bihar में भी मजदूर दिवस को लेकर सुबह से ही शुभकामनाएं देखने को मिल रही है, जिसके तहत ही Bihar के मुखिया Nitish kumar ने मई दिवस के मौके पर सभी श्रमिक भाई बहनों को बधाई दी, जिसके तहत ही उन्होंने कहा कि राज्य के सर्वांगीण विकास में सभी श्रमिकों की भूमिका बेहद ही अहम मानी जाती है। औद्योगिक विकास और उत्पादकता को बढ़ाने में श्रमिकों की ताकत और उनकी भूमिका बेहद अहम होती है। वहीं दूसरी तरफ Bihar के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने मई दिवस के मौके पर अपना संदेश जारी करते हुए कहा कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस सभी श्रमवीरों के परिश्रम, दृढ़ निश्चय और निष्ठा का दिवस है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि एक मजदूर देश के निर्माण में बहुमूल्य भूमिका निभाता है। पांच दिनों में Bihar के इतने B.Ed अभ्यर्थियों ने करवाया registration. Bihar में B.Ed करने वालों की संख्या में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है। बीते पांच दिनों की ही बात करें तो अब तक Bihar भर में B.Ed करने की इच्छा रखने वालों की संख्या पच्चीस हजार के लगभग बताई गई है, क्योंकि इतने लोगों ने अब तक B.Ed के लिए आवेदन किया है। वहीं लगभग तेरह हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने शुल्क जमा भी कर दिया। हालांकि मगध विश्वविद्यालय की तरफ से अभी तक सत्र 2018-21 के स्नातक छात्रों की परीक्षा नहीं कराने की वजह से वैसे छात्र छात्राएं जो B.Ed करना चाहते थे वो आवेदन से वंचित रह जाएंगे। अपीयरिंग उम्मीदवार को आवेदन का मौका नहीं दिया गया है। इसी वजह से छात्र काफी ज्यादा परेशान हैं। Bihar के 28 जिलों में खुलेंगे ट्रैफिक थाने। Bihar के 28 जिलों में ट्रैफिक थाना खोलने की तैयारी हो रही है। वर्तमान समय में 12 जिलों में ही ट्रैफिक थाना मौजूद है। ऐसे में आने वाले समय में 28 जिले ट्रैफिक थाना से लैंस होने वाले हैं। पुलिस मुख्यालय के स्तर से जिलों में ट्रैफिक थाना खोलने की कवायद फिर से शुरू हो गई है। ट्रैफिक आईजी एमआर नायक ने इस बाबत विस्तृत प्रस्ताव बनाकर पुलिस मुख्यालय को भेजा था, जिसे स्वीकृति मिल गई है। अब गृह विभाग की स्वीकृति का इंतजार है। राज्य में कुल अड़तीस जिले हैं। इसके अलावा नवगछिया और बगहा दो पुलिस जिले हैं। इस तरह 40 पुलिस जिलों में महज एक दर्जन से में ही ट्रैफिक थाने हैं। शेष 28 जिलों में नए ट्रैफिक थाने खोलने की तैयारी हो रही है। प्रस्ताव पर सरकार से स्वीकृति मिलते ही आधारभूत संरचना से लेकर पद सृजन तक का काम शुरू कर दिया जाएगा। Bihar में हुई वाहनों की सघन जांच। Bihar की सड़कों पर दौड़ने वाली वाहनों की जांच को लेकर परिवहन विभाग हमेशा से मुस्तैद नजर आए हैं। एक बार फिर से बीते दिन Bihar की सड़कों पर चल रही गाड़ियों की जांच परिवहन विभाग की तरफ से की गई। इस दौरान ही हेलमेट, सीट बेल्ट, इंश्योरेंस और व्यावसायिक वाहन में लगे स्पीड लिमिट डिवाइस जांच के लिए शनिवार को सभी जिलों में विशेष जांच अभियान चलाया गया, जिसमें आठ सौ उनासी वाहनों की जांच में विभिन्न धाराओं के तहत तीन सौ उनसठ वाहनों पर जुर्माना लगाया गया है और सैंतालीस वाहनों को जब्त करने की कार्रवाई की गई। जुर्माने के तौर पर लगभग सात दशमलव दो तीन लाख रुपए की वसूली की गई। स्पीड लिमिट डिवाइस जांच के दौरान पाया गया कि कई वाहनों में स्पीड गवर्नर लगे होने के बावजूद कार्यरत नहीं था, जबकि कई वाहनों में स्पीड गवर्नर नहीं लगे थे।
Bihar में अब गाय पालने वालों को मिलेगी सरकारी मदद। अगर आप भी Bihar में गाय पालने की सोच रहे हैं तो आपको अब सरकारी मदद मिलने वाली है। मध्य प्रदेश की तर्ज पर Bihar में भी देसी गायों को संरक्षण दिया जाएगा। बात आगे बढ़ी है। अभी Bihar सरकार मध्य प्रदेश मॉडल का अध्ययन करा रही है। सारे तथ्यों पर विचार के बाद गायों के संरक्षण का कोई आदर्श मॉडल अपनाया जाएगा। इसके लिए गौशालाओं के साथ निजी गौपालकों को भी प्रोत्साहित करने की तैयारी है। इस संबंध में उप मुख्यमंत्री और पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने प्रदेश की सभी गौशालाओं के अध्यक्षों और सचिवों की बैठक बुलाई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar में अभी तैंतीस जिलों में छियासी सरकारी गौशालाएं हैं। सबका विस्तृत ब्यौरा मांगा गया है। महीने के शुरुआत के साथ ही बढ़े कमर्शियल सिलेंडर के दाम। आज से मई महीने की शुरुआत हो गई है। वहीं नए महीने के साथ ही कई चीजों के दाम में बदलाव किया गया है। आम आदमी को महंगाई का एक और बड़ा झटका लगा है। महीने की शुरुआत में कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में एक बार फिर से वृद्धि की गई है। उन्नीस किलो के कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर की कीमत बाईस सौ तिरपन रुपए से बढ़कर तेईस सौ पचपन दशमलव पांच शून्य रुपए कर दी गई है। वहीं पांच किलो एलपीजी सिलेंडर की कीमत अभी छह सौ पचपन रुपए है। इससे पहले एक अप्रैल को कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में दो सौ पचास रुपए से अधिक की बढ़ोतरी की गई थी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि आम आदमी की जेब पर असर पड़ने का सिलसिला बाईस मार्च से ही शुरू हो गया था, जिसके बाद से लगातार हर महीने के साथ ही गैस सिलेंडर के दाम में लगातार बढ़ोतरी की जा रही थी, जिससे आम आदमी परेशान है। Bihar बोर्ड परीक्षा में फर्जी छात्रों पर अब कसी जाएगी नकेल। Bihar बोर्ड परीक्षा का आयोजन करवाने को लेकर काफी बदनामियों का सामना भी कर चुका है। हालांकि बीते कुछ सालों से परीक्षा लेने के पैटर्न में सुधार जरूर हुआ, लेकिन अभी भी काफी सुधार की जरूरत है। इसी को ध्यान में रखते हुए Bihar बोर्ड ने अब फर्जी छात्रों को पकड़ने का एक नया पैंतरा आजमाया है। परीक्षा के दौरान मुन्ना भाइयों को पकड़े जाने के लिए Bihar बोर्ड ने फैसला किया है कि सभी हाई स्कूल में बायोमेट्रिक मशीन लगाई जाएगी। साथ ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रणाली को लागू किया जाएगा, जिससे फर्जी फोटो डालकर परीक्षा देने वालों को तुरंत पकड़ लिया जाए। Bihar बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही उन्होंने बताया है कि Bihar में मैट्रिक और इंटर परीक्षा में अभी भी बड़ी संख्या में मुन्ना भाई पकड़े जाते हैं। हमारी कोशिश है कि पूरी प्रणाली को इतना मजबूत कर दिया जाए कि फर्जी छात्र परीक्षा में शामिल ही ना हो पाए। बिजली कटौती के बीच Bihar में बिजली की कमी नहीं होने का विभाग ने किया दावा। Bihar के कई ऐसे जिले हैं जहां पर बिजली कटने की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। हर दिन कई घंटे तक बिजली कटने के कारण लोग गर्मी में ही अपना दिन गुजार रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच Bihar S B P D C L प्रबंधक का दावा है कि Bihar में बिजली की कमी अब अन्य राज्यों की तुलना में कम है। दक्षिण Bihar विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के प्रबंध निदेशक महेंद्र कुमार ने यह कहा है कि Bihar में अधिक डिमांड वाले समय में हमारे पास प्रतिदिन पांच दशमलव पांच से छह हजार मेगावाट बिजली की मांग होती है और हम मांग को लगभग पूरा कर रहे हैं। इसके साथ ही ऊर्जा विभाग के संयुक्त सचिव विनोद आनंद झा ने बताया कि राज्य सरकार ऊर्जा का उत्पादन नहीं करती है। हम एनटीपीसी, जल विद्युत और पवन ऊर्जा कंपनियों से बिजली खरीदते हैं, इसलिए राज्य में कोयले के मौजूदा स्टॉक को बताना मुश्किल है।
आय से अधिक संपत्ति के मामले में एक और अधिकारी पर कसी गई नकेल। Bihar में सरकार की नाक के नीचे धन कुबेर बनने वालों की संख्या में कोई कमी नहीं हो रही है। हर दिन के साथ किसी न किसी विभाग के नए धन कुबेर की जानकारी निकल करके सामने आती ही रहती है। अब नया मामला सुपौल जिले का है। निगरानी की टीम ने सुपौल के डीएफओ के घर छापेमारी की। छापेमारी के दौरान कैश, जेवर और करोड़ों रुपए के फ्लैट के कागजात को बरामद किया गया है। शनिवार की देर शाम निगरानी की टीम ने भारी संख्या में पुलिस बल के साथ डीएफओ के घर की घेराबंदी कर डीएफओ की चल अचल संपत्ति की जांच की। डीएफओ सुनील कुमार शरण के आवास पर निगरानी विभाग की टीम ने छापेमारी की। जानकारी के मुताबिक डीएफओ के खिलाफ पटना में आय से अधिक संपत्ति मामले को लेकर 28 अप्रैल को केस दर्ज हुआ था। आंधी तूफान के कारण बीते दिन सात लोगों की गई जान। Bihar में भीषण गर्मी के बीच कई जिलों में आए आंधी तूफान और बारिश ने लोगों को राहत जरूर दी, लेकिन यही आंधी तूफान सात लोगों के लिए काल बनकर आई। आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन तेज आंधी तूफान की वजह से Bihar में सात लोगों की जान गई है। अररिया में तीन लोग जबकि खगड़िया में दो लोगों की जान गई। समस्तीपुर में एक बच्ची जबकि सहरसा में भी एक व्यक्ति की जान गई। अररिया के फारबिसगंज में पेड़ से दबकर सैंतीस साल की एक महिला नूतन देवी की, तो वहीं रानीगंज के हांसा में बारह साल की विभा कुमारी की जान गई। वहीं दूसरी तरफ किसानों को फसल का भी भारी नुकसान उठाना पड़ा है। आम, लीची और मक्का जैसी फसल पर मौसम की मार पड़ी है। तेज आंधी तूफान की वजह से बिजली आपूर्ति बुरी तरह से प्रभावित हुई। कई जिलों में घंटों तक बिजली आपूर्ति बहाल नहीं की जा सकी। न्यायाधीशों के सम्मेलन से नीतीश की अनुपस्थिति, उठे सवाल तो JDU ने दिया स्पष्टीकरण। दिल्ली में मुख्यमंत्री और उच्च न्यायालय के प्रधान न्यायाधीशों के सम्मेलन से Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar गैर मौजूद रहे। इसके बाद से ही Bihar के राजनीतिक गलियारे में तरह तरह की बातें शुरू हो गई थी। हालांकि अब इस मुद्दे को लेकर JDU ने स्पष्टीकरण दिया है। नीतीश के करीबी मंत्री का कहना है कि मुख्यमंत्री प्रशासनिक कार्यों में कभी राजनीति नहीं आने देते। उनकी गैर मौजूदगी को राजनीतिक रंग देना विरोधियों की शरारत के अलावा कुछ भी नहीं है। Bihar में सरकार अच्छे से चल रही है, विकास कार्य हो रहे हैं। केंद्र और Bihar सरकार के बीच विकास को लेकर सतत चर्चा होती रहती है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि लंबे समय से भाजपा और JDU के बीच में खींचतान की खबरें आती रही हैं, जिसके बाद से विपक्ष भी किसी भी मामले को छोड़ने के मिजाज में नजर नहीं आता है। तेज प्रताप यादव के खिलाफ कार्रवाई करने पर तेजस्वी यादव ने दिया बयान। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अपने भाई को लेकर इन दिनों मीडिया के सवालों के घेरे में है, क्योंकि तेज प्रताप यादव पर बीते कई दिनों से लगातार कई तरीके के आरोप लगाए जा रहे हैं, जिसमें से एक मारपीट का भी है, जिसके खिलाफ ही अब राजद के अंदर ही आवाज उठने लगी है। इसी को लेकर तेजस्वी यादव से बीते दिन जब मीडिया कर्मियों ने सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि हमने दोनों पक्षों से इस बारे में बातचीत की है, हम सही समय पर सही निर्णय लेंगे, आप सब लोग हम पर भरोसा रखिए, समय आने पर फैसला जरूर लेंगे। कार्यकर्ताओं से मारपीट का जहां तक सवाल है तो हमने तेज प्रताप जी और उस लड़के को बुलाकर बात की थी। पार्टी के लोग और आप सब लोग मेरे कार्यशैली को जानते हैं और वो जानते हैं कि सही समय पर सही निर्णय तेजस्वी करेगा। जहां तक तेज प्रताप जी और पत्रकारों को नोटिस का सवाल है तो ये व्यक्तिगत मामला है, नोटिस से घबराने की क्या जरूरत है, जो गलत करेगा वो ना डरेगा। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि तेज प्रताप यादव ने हाल ही में Bihar के नौ पत्रकारों पर मानहानि का मुकदमा दर्ज किया है। Bihar के एक सौ सड़सठ आईपीएस अफसरों ने की अपनी संपत्ति की घोषणा। Bihar कैडर के एक सौ सड़सठ आईपीएस अफसरों ने वित्तीय वर्ष 2021-2022 के तहत अपनी संपत्ति की घोषणा राज्य सरकार के आदेश पर जारी की है, जिसमें से छियालीस अफसरों ने अपनी संपत्ति की घोषणा करते हुए जानकारी दी। तो वहीं इन सभी अफसरों की घोषित संपत्ति के बाद दो ऐसे अफसर सामने आए हैं जिनके खाते में एक रुपया भी नहीं है।
कोरोना को लेकर स्वास्थ्य महकमा अलर्ट, पटना के निजी अस्पताल में ये नियम लागू। Bihar में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर छह नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों की पुष्टि हुई, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या उनचालीस पर पहुंच गई है। इस बीच अब Bihar की राजधानी पटना के निजी अस्पतालों को लेकर नए नियम लागू कर दिए गए हैं, जिसके तहत ही अब कोरोना संक्रमण के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए पटना के सभी अस्पतालों को इमरजेंसी में भर्ती करने से पहले मरीजों की कोरोना जांच करानी होगी। ये जांच एंटीजन किट से कराई जाएगी। Civil surgeon doctor Vibha Kumari Singh ने सभी अस्पतालों को ये निर्देश दिया है। सिविल सर्जन ने बताया कि इमरजेंसी में आते ही कोरोना जांच होने से ये पता चल जाएगा कि मरीज को कोरोना है या नहीं। यदि होगा भी तो उसके संपर्क में आने वाले लोगों की जांच करने में आसानी होगी। चेतेश्वर पुजारा ने लगाई डबल सेंचुरी। भारतीय क्रिकेट टीम के अनुभवी बल्लेबाज चेतेश्वर पुजारा को चयनकर्ताओं ने खराब प्रदर्शन की वजह से टेस्ट टीम से बाहर किया था। अपना फॉर्म हासिल करने के लिए इस बल्लेबाज ने इंग्लैंड के काउंटी क्रिकेट का रुख किया और वहां उनका बल्ला जमकर आग उगल रहा है। तीन मैच खेलने के बाद पुजारा काउंटी में ससेक्स टीम की तरफ से दो दोहरा शतक जमा चुके हैं। शनिवार को डरहम के खिलाफ उन्होंने पहली पारी में दो सौ तीन रन बनाए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि भारतीय टेस्ट टीम में वापसी के लिए लय हासिल करने की कोशिश में इंग्लैंड के चेतेश्वर पुजारा ने लगातार दूसरे मैच में ससेक्स के लिए दोहरा शतक लगाया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है महेश दास, हीरालाल, वैद्यनाथ ठाकुर, सलीम भाई, उषा कुमारी, विजय सिंह, शंकर मुखिया, परवेज आलम, कविता कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आपके आसपास लोग ट्रैफिक नियमों का पालन करते हैं या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।